हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारा YouTube channel technology tutorial 2.0। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं तो Bihar SSC में document upload करना है, उसे mobile से कैसे अपलोड कर सकते हैं, पीडीएफ कहाँ से बनाएंगे और इसका साइज़ कैसे कम करेंगे, अपलोड कैसे करना है, सारा चीज़ हम स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, सारा चीज़ आपको समझ में आएगा। चलिए पहले हम देख लेते हैं कि कौन कौन सा document upload करना है। तो document upload करना है पहले तो टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट और जो है सर्टिफिकेट, ये चारों चार गो हो जाएगा। उसके बाद कंप्यूटर का दिए हैं तो कंप्यूटर का सर्टिफिकेट लगेगा, ए डी सी ए या डी सी ए दिए हैं तो उसका सर्टिफिकेट लगेगा। और एक फ़ोटो सहित मतलब पहचान रहना चाहिए, जैसे पैन कार्ड हो गया चाहे आधार कार्ड हो गया, ज़्यादातर तो आधार कार्ड ही देता है, तो आधार कार्ड का एक पीडीएफ बनाना है। उसके बाद टाइपिंग का अगर दिए हैं तो टाइपिंग का सर्टिफिकेट लगेगा और एक जाति का सर्टिफिकेट लग सर्टिफिकेट लगेगा, जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है उसका एक पीडीएफ बना लेना है। तो इस तरह से कैसे सभी का पहले पीडीएफ बनाना है। तो पीडीएफ बनाने के लिए पहले क्या करना होगा, पहले हम सब बता देते हैं पीडीएफ कहाँ से बनाना है। तो पीडीएफ बनाने के लिए आपको एक ऐप यहाँ से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे डीओसी स्कैनर सर्च करेंगे तो यहाँ पे इस ये जो सेकेंड ऑप्शन में है, जो कि मेरा इंस्टॉल है, तो यहाँ पे ओपन लिखा रहा है, इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करेंगे, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से खुलेगा। उसके बाद आपको सीधे कैमरा पे क्लिक करना है। कैमरा पे क्लिक करेंगे और जो भी डॉक्यूमेंट रहेगा सभी को इस तरह से खींच लेना है फ़ोटो। और फ़ोटो खींचते ही अपने आप इस तरह से क्रॉप भी आ जाएगा। यहाँ से अगर कोई एरिया छूट रहा है तो वहाँ पे आपको सही ढंग से क्रॉप कर लेना है कुछ इस तरह से। और कर, इतना करने के बाद अगर कोई ज़्यादा हो रहा है तो उसे सही ढंग से मतलब क्रॉप कर लेना है। उसके बाद यहाँ से ओके करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे दोनों साइड अगर लेना है तो इसमें तो सिर्फ सिंगल साइड है, सर्टिफिकेट में जो है कि दोनों साइड रहता है, तो यहाँ पे फिर से मतलब इस तरह से ले लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो सही का निशान दिख रहा है, इस सही के निशान पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा पूरा क्लियर, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें जो पीडीएफ है बहुत ही अच्छा बनता है। इसे आप सेव करना है तो हम इसे सही के निशान पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पे सेव आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पे सेव है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव इंटर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप पेंसिल दिख रहा होगा, यहाँ पे ऊपर यहाँ पे पेंसिल है, इस पर क्लिक करेंगे। और जो भी फोटो यहाँ पे जिस भी फोटो अथी का रहेगा, सर्टिफिकेट रहेगा या चाहे मार्कशीट रहेगा, उसका नाम लिख देना है। जैसे यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट है तो कास्ट हम लिख देते हैं और इस तरह से ओके कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक एम बी से नीचे रखना है, कारण कि वहाँ पे क्वालिटी जो करा है, साइज जो करा है एक एम बी से नीचे, तो यहाँ पे कंप्रेस दिख रहा होगा, यहाँ आपको यहाँ पे कंप्रेस लिखा हुआ है, कंप्रेस नाव पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ये जो है कर यहाँ पे जो इसे हम इधर करेंगे तो यहाँ पे साइज जो है कम हो जाएगा। यहाँ पे अभी देख सकते हैं कि एक एक एम बी से ज़्यादा था, यहाँ पे हो गया आठ आठ सौ तिहत्तर के बी। तो इस तरह से एक एम बी से कम रखना है। उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे माई ड्राइव पे क्लिक करेंगे। उसके बाद चूज लोकेशन, जो भी फाइल है जिस फाइल में आप रखना चाह रहे हैं उस फाइल को चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे यूज फोल्डर, या तो ऐसे भी आप नहीं भी चूज करेंगे, यहाँ पे यूज फोल्डर पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर देंगे तो यहाँ से सेव हो जाएगा। तो इस तरह से सारा डॉक्यूमेंट को आपको सेव कर लेना है इसी तरह से पीडीएफ बनाकर, एक एम बी से कम रखना है साइज़। उसके बाद यहाँ पे आकर देख लेना है कि सारा मेरा हुआ है कि ना, फाइल में आएंगे और यहाँ पे आपको जितना भी जो है डॉक्यूमेंट आप सेव करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख लेना है, सारा हो जाएगा। उसके बाद आपको अपलोड करना है। तो अपलोड करने के लिए पहले लॉगिन करना होगा किसी भी साइट से। हम यहाँ पे एक सरकारी एग्जाम से लॉगिन करते हैं। साइट को यहाँ से ओपन कर लेंगे, यहाँ पे आएंगे नीचे और यहाँ दिख रहा होगा ऑनलाइन एडिट अपलोड डॉक्यूमेंट, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे इस तरह का खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, पासपोर्ट और यहाँ पे जो कैप्चर है कैप्चर इसमें डाल देना है। ऊपर में रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डालेंगे, इसमें पासपोर्ट और यहाँ पे इंटर कैप्चर, जो यहाँ पे ये कैप्चर है इस कैप्चर को इसमें इंटर करना है। तो कुछ स्टूडेंट का होगा कि पासपोर्ट कहाँ पे मिलेगा, तो पासपोर्ट आपको जिस समय आप फॉर्म जो ऑनलाइन करवाए थे उस समय जो वहाँ पे ईमेल आईडी दिए होंगे वहाँ पे, या तो मोबाइल नंबर दिए होंगे, तो मैसेज आया होगा, या तो ईमेल पर जाकर देख सकते हैं। तो ईमेल पर जाकर देखेंगे यहाँ पे, जैसे कि हम आपको बता देते हैं कि ईमेल में आएंगे और यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे आएंगे सर्च में, सर्च में लिखेंगे BSSC, तो जो भी Bihar SSC का मैसेज रहेगा वो वो मैसेज यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पे मैसेज आया हुआ है, तो यहाँ पे इस पर हम आएंगे तो यहाँ पे मेरा इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे और यहाँ से लॉगिन करेंगे। तो हम पहले कर लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चर जो है डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो लॉगिन पे क्लिक करते ही इस तरह का खुल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट स्टेप है, अगर इसमें आप, आपका कुछ गलती है तो इसे एडिट करना अगर है तो एडिट करने के लिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा click here for preview and edit. अगर यहाँ पे अगर एडिट करना है तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो जो भी एडिट करना रहेगा, मतलब जो भी एडिट करना रहेगा एस करेंगे यहाँ पे। और अगर नाम में एडिट कर कुछ गलत है तो एस पे क्लिक करेंगे और जो सही रहेगा इस बॉक्स में आपको लिख देना। अगर नहीं करना है तो इसको नो कर देना है और जो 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 सुधारना रहेगा वहाँ पे एस करके वहाँ पे नीचे इस बॉक्स में लिख देना है। और अगर नहीं है सुधारना है तो यहाँ पे नो करेंगे और इस तरह से नो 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 करते चल जाएंगे अगर नहीं सुधारना है तो।
इस तरह से हम नो कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ से नीचे आने के बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट में पे, पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ से आप नीचे यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सॉरी एक मिनट, यहाँ पे जो बॉक्स दिख रहा है इसे चेकआउट कर लेना है पहले। उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो कुछ इस तरह से खुल जाएगा आपका। यहाँ पे आ जाएगा जो जो आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगाए थे उस वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे मिल, दिख जाएगा और यहाँ से जो जो लगाए हुए हैं वही आपको अपलोड भी करना है। यहाँ पे इसमें भी अगर कुछ गलत हुआ है, एडिट करना है तो यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर जो भी, भी गलत रहेगा उसको येस करना है और वहाँ पे सुधार लेना है बॉक्स में। अगर नहीं कर सही है तो वहाँ पे नो कर लेना है। और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे तो फिर से बाहर इसी पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ आने के बाद यहाँ पे चेकआउट करेंगे। चेकआउट करने के बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे आपका डॉक्यूमेंट अपलोड पे। डॉक्यूमेंट अपलोड पे आएंगे और यहाँ पे जो जो भी अपलोड करना रहेगा यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से अपलोड करने के लिए यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद मीडिया पर क्लिक करेंगे और ऊपर आएंगे, नीचे ऊपर दिख रहा है डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी आप सेव किए थे पीडीएफ वहाँ पे शो कर जाएगा। जो भी जैसे टेंथ का भी क्लिक किए हैं तो टेंथ वाले आप टेंथ लिख कर सेव किए हुए रहेंगे, उसको चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे चूज़ करते ही यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अपलोड हो रहा है। इसी तरह से सबको अपलोड कर लेना है। इस तरह से अपलोड करने के बाद यहाँ पे सबमिट दिख रहा होगा, सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते हुए कुछ इस तरह इस तरह का पॉपअप खुलेगा। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे लिख रहा है click here to view document. यहाँ पे जो जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड किए हैं यहाँ पे आपको एक बार देख लेना है सबको क्लिक करके सही है कि नहीं है। इस तरह से सब पे क्लिक कर करके देख लेना है। Click here to view document पे क्लिक करके सबको देख, देख लेना है। अगर गलत है तो री अपलोड आपको दिख रहा होगा, री अपलोड पे क्लिक करना है और फिर से उसे जो सही रहेगा उसको अपलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक टिकआउट दिख रहा होगा, चेकआउट, यहाँ से चेकआउट पे क्लिक कर लेने, लेना है। उसके बाद फिनिश पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पॉपअप खुलेगा। यहाँ से आप प्रिंट अपडेट एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ से जो अभी जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं इसी का जो इसके साथ जो पहले का भी है सबका एक साथ आपका प्रिंट निकल जाएगा। यहाँ से आपको प्रिंट निकाल लेना है। उसके बाद यहाँ से लॉगिन कर देना है। तो यहाँ से हो जाएगा कंप्लीट। उम्मीद है कि सही ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।